नमस्कार and welcome to StudyIQ my dear friends. मैं हूं prashant mavani. I hope you are doing good. आज 29 मई 2020 के financial news को हम एनालाइज करेंगे। आज हमारे टेबल के ऊपर हैं सेवन इंपॉर्टेंट आइटम्स। मई 2020 की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के ऊपर नज़र डालेंगे। फिर फ्लाइट्स आज हमारे टेबल के ऊपर हैं, एक पैनल है, इनफैक्ट दो पैनल हैं। ये दोनों पैनलों ने लॉकडाउन के ऊपर अपना जो व्यू है वो गवर्नमेंट के साथ शेयर किया है। फिर एमएसएमईज का एक सर्वे किया गया और इन्होंने स्टिमुलस पैकेज के बारे में अपना व्यूज़, जो व्यू पॉइंट है अलग अलग एमएसएमईज ने शेयर किया है। एस एंड पी का फोरकास्ट, फिर PAN number, permanent account number को लॉन्च किया है। इनफैक्ट एक नई फैसिलिटी को लॉन्च किया है जिससे आपको नियरली रियल टाइम पर पैन नंबर मिल जाएगा और एफडीआई इनफ्लोज के आंकड़ों के ऊपर नजर डालेंगे। डियर फ्रेंड्स, StudyIQ ने एक स्मार्ट कोर्स डिजाइन किया है। भारत की बेस्ट फैकल्टीज ने मिलकर इस स्मार्ट कोर्स को तैयार किया है। सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए है ये स्मार्ट कोर्स। 31 मई तक आपको इसके ऊपर ये इंस्टॉलमेंट का ऑप्शन भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डियर फ्रेंड्स आज ही हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करें। लेक्चर की PDF I have already shared on my Telegram channel, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। You can follow me on Facebook. Dear friends, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको फाइनेंशियल एनालिसिस, बिजनेस एनालिसिस, ये जो पूरी सीरीज़ है इसकी बहुत आवश्यकता है, लेकिन उनको इस सीरीज़ के बारे में पता नहीं है। तो जो भी ऐसे कोई स्टूडेंट्स हैं तो उनके साथ इस सीरीज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज का वीडियो अगर आपको पसंद है तो सपोर्ट करने के लिए you can hit the like button और हमारी चैनल को सपोर्ट करने के लिए you can hit the subscribe button. तो बात करते हैं मई 2020 के फाइनेंशियल आंकड़ों के बारे में। गुड न्यूज़ है कि अब लॉकडाउन जो है 4.0 में बहुत सारी छूट-छाट दी गई है। तो लॉकडाउन 4.0 जब से आया है तब से, और आप कह सकते हैं कि मई का जो महीना है अभी ख़त्म हो जाएगा एक दो दिन में, तो ये पूरा महीना जो है कंपेयर टू अप्रैल काफ़ी अच्छा रहा है। अप्रैल जो है ये पूरा महीना कंप्लीट लॉकडाउन में चला गया। अब इसके बारे में हमें पता कैसे चला कि मई जो है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है? बहुत सारे ऐसे इंडिकेटर्स हैं। फॉर एग्जांपल ई वे बिल। अब आप ई वे बिल के बारे में तो जानते ही होंगे कि जीएसटी रेजीम के तहत अगर आप कोई सामान जो है एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा रहे हैं तो एक ई वे बिल जो है वो जनरेट होता है। तो ई वे बिल जनरेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा हुए। अप्रैल में 8.6 मिलियन जितने ई वे बिल जनरेट हुए थे, मई महीने में 17.3 मिलियन ई वे बिल्स जो है वो जनरेट हुए हैं। तो सिर्फ ई वे बिल्स के आंकड़ों के ऊपर ही नज़र डालें तो पता चल जाता है कि 8.6 का लगभग डबल, डबल से भी थोड़ा ज़्यादा शायद हो गया है 17.3 मिलियन ई वे बिल्स। तो चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव, बेसिकली ग्राफ जो है वो धीरे धीरे ऊपर जा रहा है as far as economic transactions are concerned.
एक चीज़ है कि ये जो मई महीने के 17.3 मिलियन ई वे बिल्स हैं, तो नॉर्मल टाइम जो था प्री कोविड नाइन्टीन का जो महीना था तो उसकी एवरेज का ये 25 परसेंट ही है। तो हम कह सकते हैं कि नॉर्मल टाइम्स में समवेयर अराउंड 75 या फिर 72 75 मिलियन जितने हर महीने ई वे बिल्स जो हैं वो जनरेट होते हैं। लेकिन I believe जुलाई के बाद होपफुली जून और जुलाई तक पहुंचते पहुंचते चीज़ें जो हैं वो बैक टू नॉर्मल हो जाएगी। सीआईआई का सर्वे है और सर्वे में यह है कि ज़्यादातर आज दुनिया हमारे देश की जो फैक्ट्रीज़ हैं, ज़्यादातर फैक्ट्रीज जो हैं वो ऑपरेशनल हो चुकी हैं। अब ई वे बिल ज़्यादा जनरेट हो रहे हैं तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि प्रोडक्शन इंक्रीज़ हो रहा है, इसका मतलब ये भी है कि डिमांड भी जो है वो धीरे धीरे ऊपर जा रही है। चीज़ों की, बहुत सारी चीज़ों की डिमांड जो है वो इंक्रीज़ हो रही है। पावर कंजम्पशन को देखें तो इसमें भी एक राइज देखने को मिला है। कंपेयर टू अप्रैल। फ्यूल को देखें तो इसके भी कंजम्पशन में हमें एक राइज देखने को मिला है। और गवर्नमेंट की ये एक्सपेक्टेशन है कि जो जुलाई से सितंबर का जो पीरियड है, ये अप्रैल में जून का क्वार्टर जो है इसका आंकड़ा थोड़ा ख़राब हो सकता है, लेकिन जुलाई, अगस्त और सितंबर का पीरियड जो है उसमें चीज़ें, मार्केट की डिमांड, सप्लाई, ये सारी चीज़ें फटाफट पिकअप करेगी। तो सेकंड क्वार्टर जो है वो कंपेरेटिवली अच्छा होगा, बेटर होगा। इसी के साथ दूसरे इंडिकेटर्स हैं जैसे कि एयर क्वालिटी इंडेक्स को अगर आप देखें तो धीरे धीरे ये बिगड़ता जा रहा है। हार्वेस्टिंग सीजन जो है, फिर दूसरे इंडिकेटर्स हैं वो भी हमें बता रहे हैं कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो हैं वो फिर से रिजुविनेट हो रही है। सबसे जो बड़े चैलेंजेस आज फैक्ट्रीज के सामने या फिर इकोनॉमी के सामने हैं तो उसमें से एक है पब्लिक ट्रांसपोर्ट। पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत सारी जगहों पर बैक टू नॉर्मल नहीं हुआ है, तो इसकी वजह से जो मजदूर हैं उनकी भी शॉर्टेज है। और बहुत सारी जगहों पर जो लोकल गवर्नमेंट है, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, तो उन्होंने भी कुछ रिजिड रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हैं, तो इसकी वजह से भी बिजनेस को काफ़ी डिसरप्शन हो रहा है। फिर हमारे एविएशन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी साहब ने एक इंटरव्यू में बताया है कि होपफुली बाय दिवाली, दिवाली का टाइम पहुंचते पहुंचते हमारी जो फ़्लाइट्स हैं वो बैक टू नॉर्मल हो जाएगी। जो प्री कोविड लेवल की जो फ़्लाइट्स थी उस टाइम पर जितनी क्वांटिटी में फ़्लाइट्स उड़ती थी उतनी ही फ़्लाइट्स जो हैं होपफुली दिवाली तक पहुंचते पहुंचते हमारे देश में देखने को मिलेगी। उन्होंने ये भी बताया कि अब लॉकडाउन को एक्सटेंड करना जो है ये बहुत ज़्यादा डिवास्टेटिंग होगा, बहुत ज़्यादा बर्बादी, कोविड नाइन्टीन से भी ज़्यादा बर्बादी जो है अब लॉकडाउन को अगर एक्सटेंड किया तो हमारे देश को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। डोमेस्टिक फ़्लाइट्स की बात करें तो फ़िलहाल 2700 जितनी टोटल फ़्लाइट्स ऑपरेशंस में हैं और ये जो हमारी प्री कोविड कैपेसिटी है उसका लगभग फिफ्थ या फिर 20 परसेंट जितना है।
एयर इंडस्ट्री जो है, ये फ्लाइट वाली इंडस्ट्री, एविएशन सेक्टर जो है, उसका एक डायरेक्ट रिलेशनशिप है टूरिज्म के साथ। हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री जो है वो तब तक रिवाइव नहीं होगी जब तक aviation industry back to normal नहीं हो जाती। बहुत सारे स्टेट्स ने स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस भी दिखाया, बहुत सारे स्टेट्स जो हैं, फॉर एग्जांपल कर्नाटका की बात करें तो कर्नाटका वॉज नॉट हैप्पी कि राजस्थान से, गुजरात से, महाराष्ट्र से या फिर दूसरे ऐसे जो एरिया फॉर एग्जांपल दिल्ली से लोग जो हैं वो कर्नाटका में आए, तो ये काफ़ी रेजिस्टेंस था। लेकिन अब धीरे धीरे चीज़ें जो हैं वो बैक टू नॉर्मल होती जा रही है। एयर इंडिया के डिसइन्वेस्टमेंट का जो पूरा प्लान है उसको दो महीनों के लिए गवर्नमेंट ने डिले कर दिया है, टू मंथ्स के लिए। ऑफ कोर्स ऐसे माहौल में कोई भी एयर इंडिया को नहीं खरीदेगा और बहुत सारी कंपनीज जो हैं जिनके पास पैसे थे उनका भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है। तो अच्छा किया कि दो महीने के लिए इसको डिले कर दिया है। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। वैसे तो हमारे जो एविएशन मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने तो एक ऑप्टिमिज्म दिखाया है कि इनफैक्ट ये जो एयर इंडिया है ये और ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाएगी, ऐसा उन्होंने बताया है। लेकिन let's wait and watch. Moving on to very interesting topic, आपके लिए दो प्रश्न भी हैं यहाँ पर। पहले तो इस न्यूज़ आइटम को समझ लेते हैं। गवर्नमेंट की दो पैनल्स, एक पैनल थी मेडिकल इमरजेंसी को लेकर और दूसरी जो पैनल है वो है availability of hospitals, isolation and quarantine facilities. तो ये दोनों पैनल्स ने अपना जो व्यू है लॉकडाउन के ऊपर वो सबमिट किया है और ये व्यू जो है वो ये है कि अब लॉकडाउन को एक्सटेंड नहीं करना चाहिए, right, no further extension of the lockdown. ये स्टेटमेंट दिया है, ये व्यू दिया है ये दो गवर्नमेंट की पैनल्स ने। ये दो पैनल्स ने एग्जिट स्ट्रेटेजी भी गवर्नमेंट को हैंडओवर कर दी है, सबमिट कर दी है और ये बताया है कि continuation and even scaling up of containment measures in the worst hit areas while allowing other places to open up. Hindu analysis में आज सुबह मैंने विस्तार से एक एडिटोरियल को डिस्कस किया था। ये टाइम्स ऑफ इंडिया का एडिटोरियल था एंड ये जो एडिटोरियल है ये बेसिकली हमारे तेरह ऐसे सिटीज़ हैं, थर्टीन सिटीज़ हैं। ये थर्टीन सिटीज़ में हमारे देश के सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा कोविड नाइन्टीन के केसेस हैं। तो ये दोनों पैनल्स ने भी ये रेकमेंड किया है कि ऐसे इन्होंने कोई आंकड़ा नहीं दिया है, लेकिन लॉजिकल है कि ये दो पैनल्स जो हैं वो इन्हीं तेरह सिटीज़ के बारे में ज़्यादातर, मीन्स एक हद तक यही दोनों सिटी, ये तेरह सिटीज़ के बारे में ही डिस्कशन है ये दोनों पैनल्स की, कि यहाँ पर अगर ज़रूरत पड़े तो और ज़्यादा कंटेनमेंट मेजर्स जो हैं उसको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट हमें करना होगा, राइट। एंड आई थिंक ऐसा ही होगा, आई थिंक, राइट। अब देखते हैं कि आगे एक दो दिन में ही इसके बारे में क्लैरिटी हमें मिल जाएगी, क्योंकि अब थर्टी फर्स्ट मई को तो ये जो लॉकडाउन है फोर पॉइंट ओ वो ख़त्म हो जाएगा। इस पैनल ने यह भी बताया है कि school, colleges, movie halls, religious places, ये सारी जगहों को बंद रखा जाए। इंटरनेशनल ट्रैवल के ऊपर कोई चीज़ें प्रपोज नहीं की है, तो आई थिंक ये बंद ही रहेगा फॉर टाइम बीइंग। ये दोनों पैनल्स को सेटअप किया था मार्च में होम मिनिस्ट्री ने, और आपके लिए दो प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर वन ये है कि ये जो ग्रुप है मैनेजिंग मेडिकल इमरजेंसी, तो इसके चेयरपर्सन कौन थे, और दूसरा जो ग्रुप है या फिर पैनल है hospitals, isolation and quarantine facilities, disease surveillance, testing and critical care, तो इसको किसने चेयर किया था? ये दो प्रश्न आपके लिए हैं। एमएसएमईज का एक सर्वे किया गया। ये सर्वे जो है मल्टीपल एजेंसीज ने मिलकर किया है। स्कॉच कंसल्टेंसी सर्विसेज, उन्होंने federation of Indian micro and small and medium enterprises F I S M E, भारतीय वित्त सलाहकार समिति और टैक्स लॉ एडुकेयर सोसाइटी, तो मिलकर एक सर्वे कंडक्ट किया, क्वेश्चंस पूछे गए और इसमें यह पता चला कि जो नेशनल कैपिटल रीजन है, यानी कि हमारा जो दिल्ली है, तो वहाँ पर दिल्ली में थ्री फोर्थ जितनी एमएसएमईज जो हैं, micro small and medium enterprises ने अपने एम्प्लॉई जो हैं उनकी सैलरीज को कट किया है। टू थर्ड जितनी एमएसएमईज ने कुछ लोगों को जॉब में से निकाल भी दिया है। और सबसे बड़े जो चैलेंजेस एमएसएमईज के सामने हैं, वो सबसे पहला चैलेंज है पेइंग सैलरी, कि कैसे वो सैलरीज को पे करेंगे। सेकंड चीज़ है कि उनको जो बिल्स पे करने हैं वो बिल्स वो कैसे पे करेंगे। तीसरा सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि जो दूसरे एक्सपेंसेस हैं वो सारे एक्सपेंसेस वो कैसे भर पाएंगे। आत्मनिर्भर भारत अभियान जो है इसके ऊपर प्रश्न पूछे गए। अब मैं इस आत्मनिर्भर भारत अभियान की डिटेल्स में नहीं जा रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी हमने इसको डिस्कस कर लिया है। तो इसके बारे में जब पूछा गया तो 44% जितने एमएसएमईज ने ये बताया है कि उनकी जो एक्सपेक्टेशन थी, ये सारी एक्सपेक्टेशंस गवर्नमेंट ने इस आत्मनिर्भर भारत प्लान के मुताबिक अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट ने उनकी एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल नहीं किया है। उनको क्या चाहिए? 86% जितने एमएसएमईज ने ये बताया कि हमें डायरेक्ट कैश सपोर्ट की आवश्यकता है। 77% जितने बिजनेसमैन ने ये बताया या फिर बिजनेसेस ने ये बताया कि हमें इमरजेंसी फंड्स की आवश्यकता है। 32% रिस्पोंडेंट्स ने ये बताया कि आत्मनिर्भर भारत जो है, ये अभियान जो है ये यूज़फुल है, जो पैकेज डिक्लेयर किया है वो यूज़फुल है। और 44% ने ये बताया कि ये यूज़फुल नहीं है।
एस एंड पी यानी कि standards standard and Poor's global, ये एक रेटिंग एजेंसी है, तो इस एस एंड पी ने इंडियन इकोनॉमी के बारे में ये बताया कि ये वाला जो फाइनेंशियल ईयर है इसमें हमारी जीडीपी का ग्रोथ जो है वो माइनस फाइव परसेंट रहेगा। और लॉकडाउन के बारे में बताया कि ये दो महीनों का जो लॉकडाउन हुआ तो इसकी वजह से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और ये सारी चीज़ें हुई जिसके बारे में हमने कई बार डिस्कशन कर ली है। यहाँ पर सबसे इंटरेस्टिंग जो चीज़ है जो मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर हम सबको अटेंशन पे करना चाहिए वो ये है कि एस एंड पी के मुताबिक जो थर्ड क्वार्टर है इस कैलेंडर का, थर्ड क्वार्टर, राइट, कैलेंडर का, I am not talking about financial year, तो जनवरी, फरवरी, मार्च ये हो गया आपका फर्स्ट क्वार्टर, अप्रैल, मई, हम मई महीने में हैं, जून ये हो गया quarter two, July, August and September ये हो गया हमारा क्वार्टर थ्री। तो ये जुलाई, अगस्त, सितंबर वाले जो तीन महीने हैं इसमें कोरोना वायरस जो है वो अपने पीक पर पहुंच जाएगा हमारे देश में। और ये थर्ड ऐसी एजेंसी है जिसका ये अनुमान है, ये फोरकास्ट है। तो आने वाला टाइम जो है वो हमारे लिए और ज़्यादा चैलेंजिंग हो सकता है as far as health is concerned. तो अब देखते हैं क्या होता है, लेकिन यही चीज़ को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये बताया है कि माइनस फाइव जितना फ्यूचर में हो सकता है। बैंक्स के बारे में बात करें, अभी न्यूज़ आएंगे इसके ऊपर, लेकिन जहाँ तक मेरा सर्वे है, कोई ऐसा प्रोफेशनल रिसर्च मैंने नहीं की है। एनबीएफसी में काम करने वाले मेरे एक फ्रेंड हैं और एक दूसरी बैंक हैं जिसमें काम करने वाले मेरे फ्रेंड हैं, तो इनके साथ मेरी एक डिस्कशन हुई, बातचीत हुई जो फॉर्म्स वगैरह हैं उसके ऊपर, and I came to know कि बैंक्स जो हैं वो रिलुक्टेंट है, बैंक्स इजीली क्रेडिट देने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन ये सिर्फ इन दो व्यक्तियों ने, दो अलग अलग काम बैंक्स में काम करने वाले व्यक्तियों ने बताया। अब देखते हैं कि आगे का रिपोर्ट जो है वो क्या आता है। We will wait for the news as well as analysis. कोई एक्सपर्ट्स अगर इसके ऊपर कोई आर्टिकल ऐसी चीज़ें लिखते हैं then we will discuss it. एक इम्पोर्टेंट छोटी सी खबर है लेकिन इम्पोर्टेंट है, परमानेंट अकाउंट नंबर जो है तो इसके इंस्टॉल इंस्टेंट अलॉटमेंट की फैसिलिटी को फाइनेंस मिनिस्टर ने लॉन्च कर दिया है। अगर आपके पास पैन नंबर नहीं है तो आप आधार नंबर, आपका वैलिड आधार नंबर, अगर आधार के साथ आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है तो आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं और आपको एक दो मिनट में अप्लाई एप्लीकेशन के बाद एक ई परमानेंट अकाउंट नंबर जो है वो इश्यू किया जाएगा। एक इंटरेस्टिंग एफडीआई के साथ जुड़ा हुआ आंकड़ा जो है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर है। बेसिकली फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो मैंने कई बार आपको बताया है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है, तो इससे जॉब्स और ये सारी चीज़ें जनरेट होती हैं। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी में थर्टीन परसेंट जितना हमें राइज देखने को मिला है, तो ये मेक इन इंडिया के लिए कॉन्फिडेंस बूस्टर आंकड़ा है। डीपीआईआईटी के मुताबिक एक साल पहले 44.4 बिलियन डॉलर्स हमारे देश में आए थे, इस साल 50 बिलियन डॉलर्स हमारे देश में आए हैं। अगर हम री इन्वेस्टेड अर्निंग्स को भी कैलकुलेट कर दे तो 73.4 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो हमारे देश में आए हैं। तो that's a good figure, right. 2013-14 में अगर आप देखें तो 36 बिलियन डॉलर हमें एफडीआई में मिलते थे, आज लगभग उसके डबल uh, तक हम पहुंच गए हैं। तो that's a good thing. Cayman Islands, ये ब्रिटिश टेरिटरी है और केमैन आइलैंड्स सबसे ज़्यादा वहाँ से हमें मिला है एफडीआई, फिर यूनाइटेड स्टेट्स और स्विट्ज़रलैंड है। वैसे केमैन आइलैंड्स जो हैं तो इसमें एक लाख से भी ज़्यादा कंपनी है। एक छोटा सा आइलैंड है, यहाँ की पॉपुलेशन भी एक लाख नहीं है, लेकिन वहाँ पर इतनी ज़्यादा कंपनीज हैं। तो बेसिकली जो ब्लैक मनी है, जो रिचेस्ट सिटीजन्स हैं, तो उनके पैसे छुपाते हैं और मनी लॉन्ड्रिंग और ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती रहती हैं, right. This is a dark secret of the world, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन एनीवे भारत में पैसे जो हैं, इतने पैसे एफडीआई के तौर पर हमारे देश में आए हैं। सर्विसेज की बात करें तो 7.8 मिलियन, beg pardon, 7.8 billion services में आए हैं और सॉफ्टवेयर सर्विसेज में 7.7 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो आए हैं। होटल एंड टूरिज्म की बात करें तो इस सेक्टर में you know एक साल पहले वन बिलियन डॉलर आए थे, अब 2.9, तो लगभग तीन गुना ज़्यादा पैसे हमें देखने को मिले हैं। And that's everything in uh, today's uh, discussion. Thank you very much for watching this video. God bless you all. Jai Hind.